हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। आज का व्लॉग मैं नाइट से स्टार्ट कर रही हूँ। तो मेरी तबीयत बिल्कुल भी सही नहीं थी, तो सुबह से मैं व्लॉग शूट नहीं कर पाई थी। तो बस अभी अभी हस्बैंड ने बनाया था डिनर, और क्या बनाया है चलो आपको दिखाती हूँ। वैसे आज है थर्टी फर्स्ट नाइट। हर बार मैं बहुत अच्छी तरह से सेलिब्रेट करती थी थर्टी फर्स्ट नाइट, मगर इस बार नहीं कर पा रही हूँ, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो थोड़ा बहुत जो भी सेलिब्रेट कर रही हूँ वो सब मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। कल का दिन कैसा रहेगा मुझे खुद भी नहीं पता, फ़िलहाल अभी जो है उसको एंजॉय करते हैं।
तो चलिए आपको ले चलती हूँ किचन में, और आज मैं आपको किचन में दिखाई नहीं दूँगी। पहले तो डिसाइड था कि मैं आज खाना बनाऊँगी, मगर मेरी तबीयत ख़राब होने की वजह से हस्बैंड ने कहा कि चलो आज मैं तुम लोग को बढ़िया सी चीज़ खिलाता हूँ, और फटाफट जो है उन्होंने इंतज़ाम किया, क्योंकि हर बार मैं सेलिब्रेट करती थी, इस बार सेलिब्रेट नहीं कर पा रही थी थर्टी फर्स्ट नाइट को। तो यहाँ पर उन्होंने बनाया है गर्मा गर्म फ्राइड राइस। आपको बताऊँ, फ्राइड राइस इतना टेस्टी था, इतना यमी था, बिल्कुल बाहर की तरह, रेस्टोरेंट की तरह। इसका कलर, टेक्सचर आप देख सकते हो कितना बढ़िया है। रेसिपी मैं शेयर नहीं कर पाई क्योंकि वो किस तरह से बनाते हैं किसी दिन और बताऊंगी, क्योंकि मैंने शूट नहीं किया है। आज तेजस ने थोड़ा बहुत शूट किया था। तो बस सॉस के साथ हम लोग ने फ्राइड राइस को एंजॉय किया गर्मा गर्म। आप देख सकते हो इसमें धुआं निकल रहा है और आप फील कर सकते हो कि गर्मा गर्म फ्राइड राइस खाएं आराम से टीवी चलाकर कितना अच्छा लगता है। जब आप अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करते हो, अपने बच्चे के साथ, अपने हस्बैंड के साथ टीवी को देखते हो, खाना खाते हो, तो बहुत अच्छा लगता है। और ये वीडियो नेक्स्ट डे का है और मैं मॉर्निंग में आ गई हूँ अपने किचन रूटीन पर। तो यहाँ पर मैंने फटाफट चढ़ा दी है एक साइड चाय, और यहाँ पर मैं चढ़ा रही हूँ अपने लिए केसर वाला पानी, क्योंकि आप सभी जानते हो सर्दियों के समय मैं पी रही हूँ केसर वाला पानी। अच्छा भाई, मैं आप सबसे ये कहना चाहती हूँ कि आपने थर्टी फर्स्ट नाइट और न्यू ईयर किस तरह से सेलिब्रेट किया, आपकी दिन की शुरुआत, मॉर्निंग की शुरुआत कैसे हुई, आपने क्या-क्या किया, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और जिसका सबसे यूनिक और अच्छा लगेगा कमेंट, मैं उसको जो है शाउट आउट दूंगी। शाउट आउट का मतलब है कि मैं उसका नाम बोलूँगी ऑन कैमरा चैनल पे अपने। तो यहाँ पर मैंने चाय और केसर चढ़ा दी है और फटाफट चलते हैं रूम।
हैप्पी न्यू ईयर। मेरा तो हैप्पी न्यू ईयर देखते हैं कि कैसा गुजरता है। वैसे तो आम दिनों जैसा ही आज मुझे लग रहा है, फीलिंग ऐसे ही लग रही है, कुछ खास तो नहीं लग रहा है। जैसे मैं मॉर्निंग में टी बनाती हूँ और केसर वाला पानी पीती हूँ, सेम वैसा लग रहा है। देखते हैं कि दिन कैसा निकलता है।
और तेजस अभी तक सो रहे हैं क्योंकि कल रात को हम लोग बहुत देर तक जगे हैं। टीवी पे प्रोग्राम्स आ रहे थे तो अच्छा लग रहा था, तो वही सब हम लोग देख रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। कुछ खास तो नहीं था। और कल मेरी तबीयत भी नहीं सही थी तो जिसकी वजह से थोड़ा सा रूटीन मेरा इधर उधर का हो गया था। मगर आज मैंने सोचा कि आज साल का पहला दिन है, हिम्मत करते हैं और चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश करते हैं। आज मेरे दिन मेरे व्लॉग के साथ बने रहिएगा, दिन तो नहीं, आज तो मैं आपसे यही कहूँगी मेरे व्लॉग के साथ बने रहिएगा और देखते हैं कि दिन कैसा निकलता है। मुझे खुद भी नहीं पता कि कहाँ जाएंगे, नहीं जाएंगे, घर ही में रहेंगे, क्या है, सब पता चल जाएगा। तो फ़िलहाल मैं केसर वाला पानी पी लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ।
मॉर्निंग की शुरुआत आपने देखा था कि मेरी शुरुआत कैसे हुई थी न्यू ईयर पे। और यहाँ पर तेजस और तेजस के डैडी दोनों सो रहे हैं। वो दोनों गए थे मंदिर, तो मंदिर से आए हैं और दोनों जन थक गए हैं तो वो दोनों सो रहे हैं। तो मैं कर रही हूँ यहाँ पर डिनर की तैयारी। आज मैंने सोचा कि कुछ स्पेशल तो बनाते ही बनाते हैं, क्योंकि भाई साल का पहला दिन है और अच्छा बनाना चाहिए ताकि सब कुछ अच्छा अच्छा रहे और बढ़िया से रहे। तो मैंने सोचा कि आज कुछ स्पेशल चीज़ बनाते हैं, रुचि स्पेशल, जो सभी को पसंद है। मैं वो चीज़ बनाने की कोशिश करती हूँ जो घर में सामान हो। स्पेशली मैं कोई सामान नहीं मंगवाती हूँ, जो भी सब्जियाँ होती हैं, जो भी चीज़ें होती हैं, वो मैं घर में ही सोच के बना लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं आ गए थे गेस्ट, तो अचानक जब मैं सब्ज़ी काट रही थी तभी आ गए थे गेस्ट। तो मैंने सोचा कि उनके लिए फ़टाफट मैं बनाती हूँ। देखिए आधी सब्ज़ी मैंने काटी है, आधी सब्ज़ी रखी हुई है। तो बस मैंने फटाफट उनके लिए बनाया है नाश्ता। नाश्ते में मैंने बनाया है पोहा। जी हाँ, गर्मा गर्म पोहा बनाया है नाश्ते में। तो अभी आपको दिखाती हूँ कि कौन आया है। और अचानक ही कोई आ जाए तो आपका दिमाग नहीं काम करता है कि आप क्या बनाओ क्या दो। बिस्किट दाल मोठ से मुझे बेस्ट लगता है कि घर की चीज़ें आप ज़्यादा अच्छा बना सकते हो, वो प्रेजेंट कर सकते हो, तो वो ज़्यादा बेस्ट रहता है। और सर्दियों में घर की चीज़ें ज़्यादा बेस्ट रहती हैं। तो पोहा बना लिया, यही मैं आपको दिखा रही थी, बता रही थी। और सब लोग बातें कर रहे थे, इस वजह से मैंने लेमन रख दिया, जिसका मन होगा पोहे में लेमन डालकर खा लेगा। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सबके लिए पोहा रख दिया गर्मा गर्म। साथ में निकालेंगे चाय, क्योंकि एक साथ मैं नहीं निकाल पाई। मैं यहाँ ट्रे है छोटी और जब कोई भी गेस्ट आ जाता है तो ट्रे मुझे छोटी पड़ जाती है, चाय रखने वाली जो ट्रे होती है वो छोटी पड़ जाती है। तो चाय भी मैंने निकाल दी है। मुझे एक बड़ी सी ट्रे लेनी है जिसमें सारी चीज़ें एडजस्ट हो जाए। मैं हर बार सोचती हूँ लेनी है और जब मार्केट जाती हूँ तो भूल जाती हूँ। तो ये है वो गेस्ट, आप देख सकते हो, सब लोग बैठे थे, बातें कर रहे थे।
और मैं ज़्यादा शूट नहीं कर पाई, आप समझ सकते हो किसी के सामने शूट करना समझ में नहीं आता है। तो फटाफट मैं आ गई थी यहाँ पर डिनर बनाने। तो डिनर सब लोग ने मतलब कि जो गेस्ट आए थे उन्होंने खा लिया था। आप कई बार मेरे व्लॉग्स में देख चुके हो। तो यहाँ पर मैं उन लोग के लिए मैंने डिनर बना दिया था, वो लोग खा के चले गए थे। तो अब हम और मेरी फैमिली बची थी डिनर खाने के लिए। तो फटाफट मैंने सोचा कि रोटियाँ गर्मा गर्म बना लेते। रोटी क्या, मैंने नान के लिए आटा साना था, जो गेहूँ वाला आटा होता है उसको नान के पर्पज़ से बनाया था। तो बस सिंपल सा नान बनाया था, बटर मुझे लगाना था, मगर बटर ही हमारे यहाँ ख़त्म हो गया था। तो बटर इतनी रात को मिल भी नहीं पाता, शॉप्स बंद हो गई थी। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, इसके लिए रोटी ही बना लेते हैं। तो उन वो लोग जब खाना खा के चले गए थे तब फिर मैंने अपने लिए खाना निकाला। तो ये है, आप देख सकते हो बढ़िया सी हमारी मसालेदार मशरूम स्टू। इसकी रेसिपी मैंने सोचा था आप सबके साथ शेयर करूँगी, मगर नहीं शेयर पर कर पाई, क्योंकि आप समझ सकते हो जब कोई आ जाता है तो आपको खाना बनाने की जल्दी होती है। और ये है मीठा, आज के दिन तो मीठा खाना ही खाना है, क्योंकि न्यू ईयर है। हर बार मैं घर में मीठा बनाती थी, मगर इस बार नहीं बना पाई। तो ये देख सकते हैं कि मैंने सबके लिए थाली निकाल दी है, बढ़िया सा यमी सा टेस्टी सा मशरूम स्टू, साथ में इमरती रसगुल्ला, नान वाली रोटियाँ, राइस, मेवे वाले, बढ़िया सा खाना हमारा तैयार।
तो कुछ इस तरह से हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं न्यू ईयर, आज थी फर्स्ट जैन। तो अच्छा लगता है कि सेलिब्रेट करो, खुशियों का कोई भी मौका छोड़ना नहीं चाहिए। और यहाँ पर मैंने बाबा को चढ़ा दिया है जो भी मैंने बनाया था खाना और जो भी मीठा था बाहर से आया है। आज मैंने मीठा घर पे नहीं बनाया, वैसे बनाना चाहिए था मगर गेस्ट आ गए थे तो इस वजह से नहीं कर पाई थी। तो आप सबको मेरे परिवार की तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। तो चलिए सबसे पूछते हैं कि खाना कैसा बना है।
बढ़िया बना है। हम्म? बढ़िया बना है। आज का दिन मेरा कुछ ऐसा रहा है और इस तरह से हमने सेलिब्रेट किया न्यू ईयर। आपने किस तरह से सेलिब्रेट किया कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। फिर।